ज्योतिष एक विज्ञान है और इसे गहराई से समझा जाए तो जीवन में बदलाव संभव है। तो आइए मैं करूंगी आपकी हर समस्या का समाधान। कुछ काम करो, मन को न निराश करो, पंख होंगे मजबूत, तुम सपनों में साहस भरो, गिरोगे लेकिन फिर से उड़ान भरो, सपनों में उड़ान भरो। हमें कभी भी कैसे भी हालात हो, हर सिचुएशन में काम करते रहना चाहिए, निराश कभी भी नहीं होना चाहिए। लक्ष्य तक पहुंचने के लिए मजबूती से काम करते रहना चाहिए। ये बात हमें यह सिखाती है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए और साहस और उत्साह से हम हमारे सपनों को पूरा कर सकते हैं। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूं। आज मैं आपके सामने 26 दिसंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूं। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि आज है, जो कि 27 दिसंबर प्रातः काल छह बजकर दो मिनट तक रहेगी। उसके बाद में पौष माह प्रारंभ हो जाएगा और उसके कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दस बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद आर्द्रा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज वृषभ राशि में प्रातः काल सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट तक रहेंगे। उसके बाद मिथुन राशि में गोचर भ्रमण कर जाएंगे। शुभ योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुली काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करनी आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और शुरू करते हैं आज का दैनिक राशिफल। आज के दिन अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए, अपने शत्रुओं से बचने के लिए कुछ विशेष उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूं, तो वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन अपने साहस और बल को बढ़ाने का प्रयास करें। आज के दिन एक स्ट्रेटजी बनाकर काम करेंगे तभी आप सफलता को अर्जित कर पाएंगे। छोटे भाई बहनों से पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद न करें। आज के दिन उनके साथ ट्यूनिंग इन बातों को लेकर बिगड़ सकती है। मेष राशि के जातक अपने शत्रुओं को कम करने के लिए धन के लेन देन की पूरी लिखा पढ़ी जरूर रखें और बुधवार को गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात।
अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जो बाधाएं अब तक चल रही थी वो बाधाएं अब समाप्त हो जाएगी। कार्य द्रुत गति से संपन्न होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन विशेष धन लाभ के योग बनेंगे और अचानक धन लाभ से आपका मनोबल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अपने स्वभाव और वाणी के कारण आपके शत्रु बन जाते हैं, इसीलिए शत्रुता की जिद बहुत लंबी चलती है। शत्रुता को कम करने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ हर मंगलवार को पढ़ें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। सोच समझकर निर्णय आज के दिन आपको लेने होंगे। कंफ्यूजन की स्थिति में परिवार की सहायता आप ले सकते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। व्यापार में विशेष लाभ की परिस्थितियां आपको देखने को मिलेगी और जीवन साथी से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। इस राशि के जातक शत्रुता को कम करने के लिए मंगलवार के दिन हनुमान जी के दर्शन जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कर्क राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको अपने मन को स्थिर रखते हुए अपने कार्यों को पूर्ण करना होगा। बाधाएं जरूर आएगी, शत्रु परास्त जरूर होंगे। आज के दिन आपको घबराना नहीं है। आज के दिन परिवार का साथ और सहयोग आपको पूरा देखने को मिलेगा। अब आपके शत्रु अधिक हो सकते हैं, इसीलिए शत्रुओं को परास्त करने के लिए गुरुवार के दिन अपने माथे पर पीला तिलक जरूर लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिंह राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन विशेष धन लाभ की परिस्थिति आपको देखने को मिलेगी। रिस्की कामों में किया गया इन्वेस्टमेंट आज आपके लिए लाभदायक साबित होगा। आपको शेयर ट्रेडिंग और आईपीओ में आज के दिन अचानक धन लाभ की प्राप्ति होगी, जिससे आपका मनोबल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। आज का दिन छात्रों के लिए विशेष सफलतादायक रहेगा। सिंह राशि के जातकों को पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक रोजाना संध्या काल के समय जलाना चाहिए। इससे आपके शत्रु समाप्त हो जाएंगे। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पांच। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशि का हाल।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको वर्क प्लेस पर सोच समझकर अपने कार्य को स्ट्रैटेजी वाइज करना होगा, वरना आपके काम अधूरे रह सकते हैं। आज के दिन गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को अधिकारियों के द्वारा कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। आज के दिन आपको अचानक धन लाभ प्राप्त होगा। घर में कोई लग्जीरियस वाहन या लग्जीरियस आइटम की खरीदारी आपके द्वारा की जा सकती है। कन्या राशि के जातकों को शनिवार के दिन नीले रंग के वस्त्र पहनने शुरू कर देने चाहिए, इससे आपके शत्रु हमेशा आपसे भयभीत रहेंगे। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन रहेगा आपके लिए भाग्यवर्धक। आप अधूरे पड़े हुए कार्यों को फटाफट से पूर्ण कर लेंगे। आज के दिन किसी बड़े कार्य में आ रही बाधा समाप्त हो जाएगी। आर्थिक लाभ भी आज के दिन प्राप्त होगा। धर्म कर्म के कार्यों में आज आपकी रुचि बढ़ती हुई दिखाई देगी और छोटे भाई बहनों से विशेष लाभ आज आप प्राप्त करेंगे। आमतौर पर तुला राशि वालों के कोई शत्रु नहीं होते, पर यदि आपके जीवन में कोई शत्रु बाधा है तो आपको गुरुवार के दिन भगवान विष्णु को पीले रंग के फूल अर्पित करने चाहिए, इससे विरोधी शांत हो जाएंगे। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृश्चिक राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रहेगा। यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य द्रुत गति से संपन्न होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन खुद खड़े रहकर जो भी कार्य करेंगे उसमें विशेष सफलता के योग भी बनेंगे और पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों का निपटारा आज के दिन हो जाएगा। आपके गुप्त शत्रु बहुत होते हैं, इसीलिए आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा आराधना करनी चाहिए और बजरंग बाण का पाठ मंगलवार के दिन जरूर करें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं धनु राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन लाइफ पार्टनर का साथ और सहयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा। आर्थिक समस्याएं समाप्त हो जाएगी। भविष्य को लेकर जो भी रणनीति आपने बनाई है वो रणनीति साकार रूप लेती हुई दिखाई देगी। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का भी विशेष लाभ आप प्राप्त करेंगे। इस राशि के लोग हमेशा दूसरों से झगड़ झगड़ते रहते हैं और उससे वे अपने शत्रुओं की संख्या बढ़ा लेते हैं, इसीलिए आपको शिवलिंग पर सफेद फूल रोजाना अर्पित करना चाहिए, इससे आपके शत्रु शांत रहेंगे। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशि का हाल।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको किसी विशेष कार्य से यात्रा करनी पड़ सकती है, पर खुद ड्राइव करके कहीं पर भी ना जाएं। आज के दिन जो कार्य आप करने जा रहे हैं उसको आपको योजनाबद्ध तरीके से और गुप्त तरीके से करना होगा, वरना वो काम अगर आउट होगा हो गया तो आपके प्रतिद्वंदियों को उस कार्य में रुकावट डालने का अवसर प्राप्त हो जाएगा। ननियाल से आपको आज के दिन मार्गदर्शन प्राप्त होगा। वहीं राजनीति में भी आज आपका वर्चस्व बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस राशि के जातकों को बुधवार को भगवान श्री कृष्ण को तुलसी दल अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा नौ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुंभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन से जुड़ी हुई समस्याएं समाप्त होगी। शिक्षण व्यवसाय से जुड़े हुए लोगों को आज के दिन विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। शुभ समाचार आपको अपने करियर से रिलेटेड देखने को मिलेंगे। आज के दिन कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी। वहीं अगर आप गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए हैं तो आज के दिन अधिकारियों का साथ और सहयोग मिलेगा। अटका हुआ प्रमोशन, इंक्रीमेंट और मनचाही ट्रांसफर के योग बनेंगे। इस राशि के जातकों को सोमवार को भगवान शिव को जल अर्पित करना चाहिए और रोजाना ये कार्य करें, इससे शत्रु बाधा दूर हो जाएगी। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मीन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आर्थिक समस्याओं से निपटने के लिए आज के दिन आपको कुछ तगड़ी रणनीति बनानी पड़ेगी। आज के दिन आपको अपनी माँ का पूरा सहयोग देखने को मिलेगा। उनसे मार्गदर्शन लेकर अगर आप आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली आप सफलता जरूर प्राप्त करेंगे। आज के दिन कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है और ओवर कॉन्फिडेंट होकर निर्णय लेने से बचें। मीन राशि के जातकों को अपने शत्रुओं को परास्त करने के लिए गुरुवार के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। केले के वृक्ष के नीचे घी का दीपक जलाएं और भगवान विष्णु की पीले वस्त्र पहनकर पूजा आराधना करें। इससे शत्रु हमेशा शांत रहेंगे। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। तो ये है 26 दिसंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरु माँ nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं, उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।